जाएं दोस्तों कैसे हैं आप लोग उमीद है आप सब बहुत अच्छे सोंगे स्वागत है आपका इस वीडियो में इस वीडियो में हम देखेंगे आवध विस्वी द्याले में जो LLB का इंट्रेंस एक्जाम हुआ था LLB का इंट्रेंस एक्जाम 2022 में हुआ था बच्चो उसके कोश्चन पेपर को कुछ देखेंगे देखेंगे आप से इंग्लिस और हिंदी के भी प्रशन पुछे जाते हैं तो हम इस वीडियो में आपके 2022 में LLB में जो पेपर हुआ था और जो हिंदी और इंग्लिस के कोश्चन पेपर आये थी उसको हम यहाँ पे देखेंगे कि कैसे प्रशन आता है इससे आपको यह भी आइडिया लग जाएगा कि कैसे प्रशन आता है कैसे आपको एक्साम की तयारी करनी है कैसे आपको अटेम्ट लेना है आप सभी वकील सहाब और वकील साहिबा जो LLB करना चाहते हैं आवद विस्वी जाले से आप सभी का स्वागत है और आप एक देश के बहुत ही अच्छे वकील बने एडवोकेट बने जजजेज बने और हमारे देश की सेवा करें और कभी कभी मौका में देतो हमें वेच कुछ डिसकाउंट आप लोग दे देना ठीक है चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को सभी आप सभी फ्यूचर क कि आप CGI बने मतलब Chief Justice of India बने आई रिडी विश कि आप ऐसा आगे तरक्की करें अपने जीवन में तो दोस्तों स्वाग है आपके इस वीडियो देखिए इंग्लिस के कुछ सवाल पूछे जाते हैं अवद भी सुविद्याले में ठीक है आरमलू कि एकर मैं बात करूँ आ करना होता है तो उसी को हम यहाँ पे डिसकस कर लेते हैं अगर आपकी और आपकी परमीशन हो तो देखिए आप से एक सवाल पूछा गया था आवद विश्य विद्याले में यह वही कोर्शन पेपर है आई हैव डैश काव इस ब्लैक करना है तो आपके हाँ भरना चाहें न दिया है आपके पास कि ए एंडर या नन अब दीस तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा बच्चों बिल्कुल इसका सही जवाब आई हाव डैश दकाव इस ब्लैक दकाव इस ब्लैक यह आपका पहला सवाल बहुत मुश्किल नहीं है आप सब बहुत अच्छा से कर लेंग इसका पहले हम क्या लगाते हैं बच्चों एन लगाते हैं रिमेंदी के आगे यह लगाते हैं लेकिन यहां पर अच्छा सब कर लेंगे He is a European, an European or the European. So definitely this answer is definitely going to be a European. Because here is a U. Look at the University. What does the University look like? A University. An University is not going to be a university. Okay. So let's do it. This is your second question. The English grammar question was asked. Fill in the blanks with a suitable article. He lives in the USA. He lives in the USA. Okay. He died, dash, cholera. He died, dash, cholera. From cholera, by cholera, of cholera, or for cholera. He died, he died of cholera. He died from cholera, of cholera. Or how much is this answer? So you have to tell us what the answer is. He died of cholera, by cholera, or for cholera. So 38, you have to say, he died of cholera. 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 Fill in the blanks with the prepositions. He jumped where? He jumped in water, in river, into river, to river. So this is a big basic question. I hope you all do this. Okay. He jumped where? He jumped into. Correct? He jumped into the river. When we do some movement, like I put this pen into the glass. When there is movement, it gets into the glass. Fill in the blanks with the suitable prepositions. And now I will say, well, that is a big do. So I will say that to you. Judge is a big! Judge, Judge is a big idea. Judge, Judge is a big idea. Judge is a big idea. Judge is with his future. He joined not only my success. But also yours! He rejoiced off, off, in, off and in. You can see what happens in your first life. में क्या होगा he rejoiced not only in my success but also at yours I hope मुझे लग रहा कि answer number C इसका सही जवाब हो जागा आप बता है इसका सही जवाब क्या होगा बिल्कुल सही जवाब C होगा correct which of the following sentence is the correct means कौन सा सही है he is the senior than me देखे जब भी comparison करते है अक्सर हम than के बाद मी लगा देते हैं लेकिन यहाँ पर senior than I होता है जो correct form होता है बच्चों वह senior than I होता है ठीक है वह जो correct होगा senior than I लेकिन यहाँ पर मी लगा है तो यह क्या हो जागा गलत हो जागा next देख लेते हैं next क्या है I have two fish I have two fish इसमें कोई problem नहीं लग रहा है I have two fish okay he has given me so many information I am seeing a bird तो नहीं होगा इसका सही job क्या हो जागा I have two fish 41 का answer number B सही है I have two fish correct बहुत अच्छा चलिए इससी तरीके से सवाल पूछे आप बहुत असानी से कर ले जाएंगे ठीक है कोई मुश्किल नहीं होने मारा है आपके साथ okay which of the following which one of the following sentence is correct okay next correct देखना राम एजवेल एज स्याम हार गोइः राम एजवेल एज स्याम आर गुए यह सही है यहां पर इंगलिस में फिल इन दे ब्लैंक्स विद शुटेबल वर्ब इन दे ब्लैंक्स विद वर्ब 2 okay fill in the blanks with a suitable work okay next question देख लेख लेते हैं about 30% of the amount has been spent have been spent had been spent was तो इसका सही जवाप क्या हो जाएगा इसका बिलकुल सही जवाप हो जाएगा आपका क्या हो जाएगा इसका सही जवाप हो जाएगा बच्छो have been have been okay इसका क्या जाएगा have been have been okay strict next इनसी में अपके हिंडि सवाल कीतने नंबर कितने सवा सवाल यहाँ पे आपको देखने को मिले हींडि के आपके तोडिल दस नंबर यहाँ पी देखने के विए सवाफ-दे ब्डान को होते हैं करता ने करम को करर से संपर्दान का कि यह सारी चीज़ क्या है का रखें तो कितने टोटल का रखें आठ दस है चैसे बिलकुल सही जवाब आपका कितनी है बच्चो आठ चलिए निमलिकित में से कौन सा वाकि सुध्ध है सुध्ध रामे ने रोटी खाए से लग रहा है रामने रोटी खाया सीता Corey सीता भात काई एसका सभी ज़्य आ भात का-पक्र वाह उकरते है पहला को पूछेगे ढ़िए गड़े मुड़े उखाणने का क्या टत्पर है बता हिकृदे से मुर्दे उखाने का अब कब्र मुर्दे ना अच्छा एक और चीज वापलत में क्यों पूछा गया। क्योंकि आप लाइर्स माखों के ँक करते हो दे मुरr को रहते हो novo कोले को आपने ऐसा हुआ तो की की बहसा बहुत स्ट्रॉंग होती है कफंत को हटाना नहीं यह सारे सीज़नी होता है खोई हुई लास को खोजना बिल्कुल नहीं सो दभी हुई बातों को फिर से उभारना है बिल्कुल सही है हिंदी में मुहावरा है घर बसाना यह देखे कभी-कभी ऐसे मुहावरे देखे न मतलब आपको आपको यहाँ पर सताया जाता है तड़पाया जाता है बताइए यह देने की क्या जरूरती घर बसाना घर बसाना मतलब क्या चलिए घर बनाना नहीं घर बनाना नहीं होता घर किराय पर लेना घर किराय पर लेना नहीं होता घर में निवास करना घर में निवास करना भी नह संदी मिश्यद क्या है तक लीँ या इन में से कोई नहीं तो 49 का आपका सई जवाब क्या हुजाओ हाई यह घखर से चाहर है अन्याय का संथीद क्या है घरी मुख मानो चंद्रमाह ओ माई मुख मानो चंद्रमाह सोगॉत है। अन्या को दाखते के सवाध करें रहा है। वाक्य में कौन सा अलंकार है उक्मा है रूपक है उत्प्रिक्छा है या फिर सांत्र रूपक अलंकार है तो 51 का आपका साइड नमबर ऊजागा उत्प्रिक्छा अलंकार है ऑई उत्प्रेक्छा रंकार चलिए 52 देखते हैं पधारते हैं पदम कोई login इसे चड़ा रहे खूल पुस्प कोई करार रहे हैं पयपान कोई और उत्अरते सृधर आरती है इन पंकतियों में कौन से छंद का परियोग किया गया है आप से पुछा गया कि कौन से प्रit रभजय कर्या है शचन्द को प्रियोग में और एप turn फो रभात तो यहां पर बावन नंबर का सही विकल्प आपका क्या है बच्चो उप्वेंद्रवज्जा अलंका का रूप यहां पर परयोग किया गया है छंद का परयोग किया गया है हाला कि इसमें मुझे कुछ कुछ समझ नहीं आया क्योंकि मैं ऐसे हिंदी मेरा बहुत ही अच्छा नहीं है तो यह वाला चंद मैंने कभी पढ़ा भी नहीं है इसका क्या हो गए उत्व प्रे उ स्वारी या उपेंद्रवजसंस उत्पंजा यह क्या चंद यह वाला इसका सही कलब हो जाएगा चलिए इस हो तीन चार पांच चह साथ आठ opened बात करें एक तो 3 4 5 6 7 8 modify यहाँ पर आपके सवाल पूच़्चे गए प्रश्ण चाहिए थे लेकर यहां से आपका इस वीडियों को हम यही समाप्त करेंगे इस वीडियो में हमने देखा आपके हंदी और इंग्लिस के ठीक है बच्चो कोई समस्य कोई दिक्त नहीं इसमें हमने क्या देखा आपके हमने जो सवाल पुछे गए थे वो हमने आज यहां पर देखा I hope कि आपको पसंद आया होगा चलिए अगले वीडियो में जो भी questions है उसको हम देख लेंगे अगले वीडियो में ऐसे में चीके देख लेंगे और एसे कर करने देखंगे तो आपको इंटेशन मतले हमको करूंे यह पहले हैं आप सब्यक्त要 चूंता लैए और वीडियो से चूण हb About बढ़bang पे शूआ कर देखेंगे काईफलें ल son लिक वहाँ पे शियर करते हैं, so see you in the next video with the remaining part, I hope you guys are doing well, सब खेर, सुब रातरी, जाहिए, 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 भारत अपना खुब क्याल रखें, पढ़ते रहें, मेरी तरफ से बहुत बहुत सुब कामना है, आप सभी judges को, आप सभी advocates को, जाहिए साथियों.